राजस्थान के कोटा से मेडिकल एवं इंजीनियरिंग की पढ़ाई की तैयारी करने परदेश से गए हुए स्टूडेंट्स लॉकडाउन के पश्चात हालातों के मद्देनजर आना शुरू हो गए। इन छात्र छात्राओं की वापसी प्रदेश शासन के पहल पर हुई है। छत्तीसगढ़ के दुर्ग जिले में सरगुजा संभाग के प्रथम 60 बच्चे दोपहर विज्ञान विकास केंद्र दुर्ग में पहुंच गए हैं। विद्यार्थियों के पहुंचते ही सर्वप्रथम सभी की थर्मल स्क्रीनिंग की गई। उसके पश्चात सभी का स्वास्थ्य प्रशिक्षण जारी है। जिला स्वास्थ्य एवं चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर गंभीर सिंह ठाकुर ने बताया कि राजस्थान कोटा से सड़क मार्ग द्वारा छत्तीसगढ़ शासन से भेजी गई बसों से 2 दिनों के बाद दुर्ग पहुंचे हैं। प्रथम 60 बच्चों को विज्ञान विकास केंद्र दुर्ग में उतारा गया है। यह सभी छात्र छात्राएं सरगुजा संभाग के हैं। जिला दुर्ग में लगभग 473 छात्र छात्राओं को 14 दिन के लिए क्वारंटाइन व आइसोलेशन में रखा जाएगा। प्रथम 60 बच्चों को पहुंचने पर एहतियातन के तौर पर सबसे पहले सभी की थर्मल स्क्रीनिंग की गई। इसके बाद रैपिड टेस्ट द्वारा कोरोना वायरस के नेगेटिव एवं पॉजिटिव का प्रशिक्षण किया गया। उसके पश्चात सभी छात्र छात्राओं का मेडिकल टेस्ट किया जा रहा है। इसके बाद सभी बच्चों को सैनिटाइज किया गया। सैनिटाइजर करने के पश्चात सभी को मास्क भी दिए गए। जिला स्वास्थ्य एवं चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर गंभीर सिंह ठाकुर ने बताया कि सभी पहुंचने वाले बच्चों को 2 भागों में विभाजित किया जाएगा। गर्ल्स को विज्ञान विकास केंद्र दुर्ग में क्वारंटाइन किया जाएगा, जबकि छात्रों को कोहका स्थित रुकटा कैंपस में क्वारंटाइन किया जाएगा। इसके अलावा इन छात्र छात्राओं को राजस्थान से छत्तीसगढ़ लेके आने वाले बस ड्राइवर, साथ में गए हुए शासकीय अधिकारियों एवं मेडिकल स्टाफ को भी क्वारंटाइन किया जाएगा। इसके लिए नदी तट पर स्थित Anand Mangalam, Marigold palace, Abhinandan palace एवं अग्रसेन भवन में रखा जाएगा। लगातार बच्चों को आने का क्रम बना हुआ है। राजस्थान से दुर्ग पहुंचने वाले सरगुजा संभाग के छात्र छात्राओं के स्वास्थ्य प्रशिक्षण, थर्मल स्क्रीनिंग एवं रैपिड टेस्ट के लिए विज्ञान विकास केंद्र में जिला स्वास्थ्य विभाग की ओर से 70 डॉक्टर एवं पैरामेडिकल कर्मचारी कार्यरत हैं। इसके अलावा रुंगटा कैंपस में भी करीब 70 से 75 डॉक्टर एवं पैरामेडिकल टीम भी छात्र छात्राओं के स्वास्थ्य प्रशिक्षण का कार्य कर रही है। डॉक्टर ठाकुर ने बताया कि स्वास्थ्य प्रशिक्षण में कार्यरत सभी 12 डॉक्टर एवं अन्य पैरामेडिकल कर्मचारियों को जिला स्वास्थ्य विभाग, आयुष एवं आयुर्वेदिक विभाग से सेवाएं दे रही हैं। वहीं civil surgeon doctor Puneet Balkishore ने बताया कि रैपिड टेस्ट के पश्चात नेगेटिव छात्र छात्रों को करमसा विज्ञान विकास केंद्र दुर्ग एवं रुंगटा कैंपस में क्वारंटाइन किया जाएगा, जबकि पॉजिटिव पाए जाने वालों की स्थिति जिले में 4 स्थानों पर बनाई गई है। दुर्ग भिलाई से संवाददाता राजेंद्र गाड़े के साथ सुनील सोनी की रिपोर्ट।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड Subscribe करें।
धन्यवाद।
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lighting.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.